नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल SKdemyY पे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग DElEd 3rd semester के मैथ के जितने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आज तक पूछे गए हैं उनको हल करेंगे। तो इस वीडियो को ध्यान से देखें क्योंकि इन्हीं में से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी प्रीवियस ईयर से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सभी क्वेश्चनों को ध्यान से देखें। इसमें कुल टोटल 79 क्वेश्चन है जिसको हम तीन पार्ट में करेंगे। आज हम इस वीडियो में 25 क्वेश्चन करेंगे और इसी प्रकार से नेक्स्ट वीडियो में 25 क्वेश्चन और उसके बाद हम लोग थर्ड वीडियो में 29 क्वेश्चन करेंगे। करने का तरीका क्या होगा, तो सबसे पहले आप क्वेश्चन देखिए, ठीक है, वीडियो को पॉज करके खुद से सॉल्व करने की कोशिश करिए, ठीक है। अगर सॉल्व हो जा रहा है तो आप फॉरवर्ड कर दें, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले जाएं, और अगर सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं तो इस वीडियो के माध्यम से उसका सॉल्यूशन देखें, ठीक है। उसके बाद वीडियो को पॉज करके खुद से ज़रूर सॉल्व करें, ठीक है। एट the end आपको खुद से ज़रूर सॉल्व करना है ताकि आप सीख पाएँ, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन से इस वीडियो को शुरू करते हैं जिसमें पूछा गया है कि x square plus x plus one by four का गुणनखंड यानी फैक्टर बताना है, ठीक है। तो ये क्या लिखा हुआ है, एक तरीके से आप ध्यान से देखें तो ये लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर, यानी ऐसे करके ए स्क्वायर एक तरीके से लिखा है। ये क्या लिखा है, तो ये भी एक बटे दो का स्क्वायर लिखा है, यानी हमारे पास क्या है, ए स्क्वायर है और बी स्क्वायर है। तो ऐसा हमने फॉर्मूला सुना है कि A square plus B square plus two A B होता है। प्लस वाला ही क्यों ले रहे हैं, क्योंकि यहाँ जो तीसरा टर्म बच गया वो प्लस का है, तो plus two A B, two A B formula होता है। तो हम रख के देखते हैं क्या जो क्वेश्चन में है वो आ पा रहा है। तो टू रखा मैंने, फिर ए में क्या दिया है, तो एक्स दिया है, तो टू के साथ एक्स रख दिया। अब बी रखना होगा, बी में हमारे लिए क्या दिया है, वन बाई टू, तो हमने वन बाई टू रखा। फिर देख पा रहे हैं अंश में दो है, हर में भी दो है, यानी न्यूमिनेटर में दो है और डिनोमिनेटर में भी दो है, तो दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे। तो तीसरा टर्म जो बचेगा वो सिर्फ एक्स है, ठीक है। और यही क्वेश्चन में दिया हुआ है, यानी एक तरीके से हमारे पास क्या है, A square plus B square plus two A B दिया हुआ है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो यही इसका आंसर हो जाएगा जो ऑप्शन सी में दिया हुआ है, ठीक है। इसको आप ऑप्शन से भी कर सकते हैं कि इसको हम क्या करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। तो ये क्या लिखा हुआ है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये ए है ये बी है। ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus two A B. तो हमारे लिए ए क्या है, तो एक्स है, तो एक्स का स्क्वायर, बी क्या है तो वन बाई टू है, तो वन बाई टू का स्क्वायर करेंगे तो वन बाई फोर हो जाएगा, और प्लस का टू ए क्या है तो एक्स और बी क्या है तो वन बाई टू। तो इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आ गया, वापस यही क्वेश्चन में जो दिया है वही आ गया, यानी x square plus one by four plus x आ गया, यानी ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या दो। इसमें कह रहा है कि यदि दो, तीन और x का समांतर माध्य यानी मीन जो है वो तीन दिया हुआ है, ठीक है, तो x का मान यहाँ पे जो x दिया है इसका मान ज्ञात करना है। तो आपको सबसे पहले समांतर माध्य यानी मीन का फॉर्मूला पता होना चाहिए। तो फॉर्मूला क्या होता है? फॉर्मूला होता है मीन यानी समांतर माध्य बराबर पदों का योग, यानी ऊपर क्या करते हैं, पदों का योग करते हैं यानी सम ऑफ टर्म्स, और डिनोमिनेटर यानी हर में क्या करते हैं, पदों की संख्या यानी टोटल नंबर ऑफ टर्म्स, यानी ये कितने टर्म हैं, यही फॉर्मूला होता है। तो मीन की जगह हम मीन रख देंगे, तो मीन क्या दिया है, तीन दिया है, और पदों के योग की जगह जितने पद दिए हैं हम इसका योग कर लेंगे, ठीक है। तो दो प्लस तीन प्लस एक्स, यही तीन पद दिए हुए हैं। नीचे क्या है, पदों की संख्या, यानी ये कितने पद हैं, एक पद है, दो पद है, तीन पद है, तो नीचे क्या आ जाएगा, तीन आ जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, इसको त्रिजक यानी क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे। तो बाएँ पक्ष में तीन के नीचे कुछ भी नहीं दिया है तो हम इसके नीचे वन मान लेंगे, तो क्वेश्चन में कोई बदलाव नहीं होगा। फिर हम इसको क्रॉस मल्टीप्लाई यानी त्रिजक गुणा कर लेंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, तीन का गुणा तीन से यानी इधर नौ आ जाएगा बाएँ पक्ष में, और एक से गुणा करने पे कोई बदलाव नहीं होता है तो दायां पक्ष वैसा ही रहेगा। और इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं, दो प्लस तीन क्या हो जाएगा, पाँच, और प्लस में क्या क्या दिया है, एक्स। अब हमें x का मान निकालना है, तो x को हम एक तरफ रखेंगे और बाकी जो नंबर है उनको दूसरी तरफ रखेंगे। तो इधर पाँच जो दायां पक्ष में है वो पॉजिटिव का है, तो हम इसको बाएं पक्ष में भेजेंगे तो इसका साइन बदल जाएगा, यानी बाएं पक्ष में ये पाँच जाके माइनस का हो जाएगा। तो नौ में से पाँच गया चार, यानी x का मान क्या आ गया, चार, ठीक है, जो ऑप्शन ए में दिया हुआ है। अगला प्रश्न देखते हैं, जो दिया है दो बटे एक्स माइनस वन प्लस तीन बटे वन माइनस एक्स का मान क्या होगा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, ऐसे प्रश्नों का जो भी फ्रैक्शन में लिखे हों हम इनका एलसीएम लेते हैं। एलसीएम लेने के लिए क्या होना चाहिए, हर जो है अगर वो इक्वल है तो आसानी से एलसीएम लिया जा सकता है। तो देखते हैं क्या इसका हर इक्वल है। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ x minus one है, यहाँ वन माइनस एक्स है, यानी टर्म तो बिल्कुल सेम है, बस साइन का डिफरेंस है। तो हम क्या करते हैं, इसमें से अगर x के सामने माइनस है इसको प्लस बनाने के लिए क्या करना होगा, इसके सामने जो माइनस है इसको कॉमन ले लें। तो हम क्या करेंगे, इसको बाहर वाला जो पद है उसको ऐसे ही लिखेंगे, दो बटे में x minus one, और जो दूसरा पद है उसमें से हम क्या करेंगे, माइनस कॉमन ले लेंगे। माइनस कॉमन लिया तो जो माइनस का है वो प्लस का हो गया और जो प्लस का है वो माइनस का हो गया। अब आप देख पाएंगे दोनों पद क्या हो गए, समान हो गए। तो अब हमें एलसीएम लेने में आसानी होगी, यानी लसा लेने में आसानी होगी। अब यहाँ पे दो साइन एक साथ आ गए तो प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है। अब क्या हो जाएगा, दो बटे एक्स माइनस वन, और यहाँ क्या हो गया था, प्लस माइनस माइनस, यानी तीन बटे में एक्स माइनस वन। अब अगर हर समान है तो उनका लसा भी समान आएगा, यानी इनका एलसीएम क्या हो जाएगा, एक्स माइनस वन, और ऊपर क्या हो जाएगा, अंश यानी न्यूमरेटर में दो माइनस तीन। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो दो में से तीन को घटाएंगे तो माइनस वन आ जाएगा, ठीक है, और नीचे क्या रहेगा, एक्स माइनस वन। यही आंसर हो जाएगा जो ऑप्शन डी में दिया हुआ है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। चार समानुपाती पदों में मध्य पदों का गुणनखंड छत्तीस है, ठीक है। चार समानुपाती पद हैं, समानुपाती पद कैसे होते हैं, तो कुछ इस प्रकार से लिखे रहते हैं, ठीक है, एक पद, दो पद, तीन पद और ये चार पद, ठीक है। इसमें क्या करना होता है, इसको सॉल्व करने का तरीका होता है बाह्य पदों का गुणनफल बराबर मध्य पदों का गुणनफल, यानी बाह्य पदों का गुणनफल बराबर मध्य पदों का गुणनफल, ठीक है। अब क्या कह रहा है, चार समानुपाती पदों में मध्य पदों का गुणनफल। अभी मैंने क्या कहा, ये मध्य पद हैं, ये देख रहे हैं बीच में हैं, तो इनके गुणनफल जो है यहाँ छत्तीस दिया हुआ है, यानी बीसी की जगह क्या लिख देंगे, छत्तीस। यदि बाह्य पदों में से, ये बाह्य पद हैं, यहाँ देख रहे हैं बाहर हैं, तो बाह्य पदों में से एक पद कोई भी ए मान ले या डी मान ले, वो क्या दिया है, तीन दिया है, तो हम यहाँ से ए को तीन मान लेते हैं, और तो दूसरा बाह्य पद यानी जो डी बच गया उसको निकालना है, सॉल्व करना है। तब क्या हो गया, थ्री डी बराबर छत्तीस, तो हमें सिर्फ डी का मान निकालना है, तो ये हम तीन जो है वो दूसरी तरफ भेज देंगे। तो इस तरफ क्या है, बाएं पक्ष में ये गुणा हो रहा है, तो दाएं पक्ष में जाके क्या होगा, भाग होगा। तो डी बराबर छत्तीस बटे में तीन, और तीन से जब हम भाग देंगे तो तीन एकम में तीन, तीन दूनी छः, यानी डी का मान आ जाएगा बारह। तो यही आंसर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं जो है प्रश्न संख्या पाँच, जिसमें दिया हुआ है तीन बटे चार की घात दो यानी पावर दो, तीन बटे चार की घात दस, और बाद में यहाँ पे देखेंगे यहाँ मल्टीप्लाई है और यहाँ डिवाइड है। तो एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि अगर आधार सेम है, ठीक है, यानी बेस सेम है, तो घात कुछ भी हो, अगर मल्टीप्लाई में घात है तो ये जुड़ जाएंगी, और अगर डिवाइड में घात है तो वो माइनस हो जाएगी। तो सबसे पहले जो मल्टीप्लाई में घात है वो जुड़ जाएंगे, यानी तीन बटे चार की घात क्या हो जाएगी, तो जो मल्टीप्लाई में घात है दो और दस वो जुड़ के बारह हो जाएगी, ठीक है। अब जो डिवाइड में घात है वो इसी में से माइनस हो जाएगी, तो इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, तीन बटे चार की घात और बारह में से आठ गया तो चार। अब हम इसी को हल कर देते हैं, तो इसको सॉल्व करेंगे तो तीन की घात चार और डिनोमिनेटर यानी हर में चार की घात चार, तो अब हम तीन को चार बार जब हम गुणा करेंगे तो इक्यासी आएगा, और चार को जब हम चार बार गुणा करेंगे तो दो सौ छप्पन आएगा। यही आंसर सही हो जाएगा जो ऑप्शन बी में दिया हुआ है। अगला प्रश्न देखते हैं।
प्रश्न संख्या छः, अनुपात का चिन्ह होता है, यानी अनुपात को किस प्रकार से दर्शाया जाता है उसका चिन्ह पूछा है। तो अनुपात को हमेशा इस प्रकार से दर्शाया जाता है और इसी प्रकार से याद कर लीजिए समानुपात को कैसे दर्शाते हैं, तो वो ऐसे दर्शाते हैं जो ऑप्शन ए में दिया हुआ है। ठीक है, अब अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या आठ। दो संख्याओं का अनुपात आठ अनुपात पाँच है, इसमें से छोटी संख्या का मान दिया हुआ है बारह दशमलव पाँच, तो बड़ी संख्या ज्ञात करिए। ठीक है, इनको ये अनुपात में दी है, अगर अनुपात से हटाते हैं तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, एट एक्स लिख सकते हैं और फाइव एक्स लिख सकते हैं। ठीक है, हमने अनुपात का साइन बीच में से हटा दिया तो दोनों के साथ एक्स लिख दिया। ठीक है, अब इसमें से क्या है, आठ बड़ा है या पाँच बड़ा है। ठीक है, तो आप देख पाएंगे पाँच जो है छोटा है और छोटे का ही मान बारह दशमलव पाँच दिया हुआ है, यानी छोटे का मान दिया है बारह दशमलव पाँच। और अभी मैंने बताया कि जब ये एक तरफ गुणा हो रहते हैं तो दूसरी तरफ भेजेंगे तो भाग होगा, यानी x का मान क्या आ जाएगा बारह दशमलव पाँच बटे में पाँच। जब हम पाँच से इसको भाग करेंगे तो पाँच दूनी दस, फिर दशमलव लगाए तो दशमलव, और फिर क्या आ जाएगा, यहाँ से दो बचा और यहाँ पाँच, तो पाँच वा पाँच पचे पच्चीस, यानी x का मान आ गया दो दशमलव पाँच। तो बड़ी संख्या यानी एट एक्स का मान ज्ञात करिए। अब हमें x का मान निकाल चुके हैं तो यहीं पे बस हमें रख देना होगा। तो जब हम आठ का गुणा करेंगे दो दशमलव पाँच से तो क्या आ जाएगा, बीस आ जाएगा। ठीक है, जो ऑप्शन सी में दिया हुआ है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या नौ कह रहा है पाँच अनुपात आठ में और ग्यारह अनुपात चार में कौन सा अनुपात बड़ा है। तो हम भाग देकर देख लेते हैं। आठ से जब हम पाँच को भाग देंगे तो ये तो जाएगा नहीं, तो हमें क्या लगाना होगा, यहाँ दशमलव लगा के इसको भाग देना होगा। तो क्या होगा, आठ छक अड़तालीस, यानी दशमलव छः आया इसको जब हमने सॉल्व किया। इसी प्रकार से हम ग्यारह को भी चार से भाग करके देख लेते हैं, तो चार दूनी आठ और यहाँ तीन बचा जो अब जाएगा नहीं तो दशमलव यहाँ लग जाएगा और यहाँ तीस हो जाएगा और चार सत्ते अट्ठाईस यानी दो दशमलव सात। तो आप देख पाएंगे यहाँ पे जीरो दशमलव छः है और यहाँ दो दशमलव सात है, तो दो दशमलव सात जो है वो बड़ा है, यानी ग्यारह बटे चार जो है वो बड़ा है, तो ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, अनुलोम समानुपात में तीर की दिशा कैसी होती है। ठीक है, अनुलोम समानुपात एक चैप्टर है आपके में सिलेबस में, तो इसमें क्या होता है, अगर एक राशि बढ़ रही होती है तो दूसरी राशि भी बढ़ती है, यानी अगर एक पेन जो है वो पाँच रुपये का है तो दो पेन क्या हो जाएंगे, दस रुपये का। यानी जैसे जैसे मैं पेन बढ़ा रहा हूँ वैसे वैसे उसका मूल्य भी बढ़ रहा है, ठीक है। इसको सीधा अनुपात भी कहते हैं, क्योंकि एक जैसे जैसे बढ़ रहा है उसका मूल्य जैसे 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 हम पेनों की संख्या बढ़ा रहे हैं वैसे वैसे मूल्य भी बढ़ रहा है। अभी तीन पेन कर देंगे तो यहाँ पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या होता है, एक ही दिशा में होता है, ठीक है, चाहे हम ऊपर की दिशा में लिख लें या नीचे की ओर लिख लें, ठीक है। क्योंकि क्या होगा, जैसे जैसे हम यहाँ से अगर मूल्य घटाते हैं वैसे वैसे पेनों की संख्या भी घटती जाएगी। या फिर मान लेते हैं तीन पेन जो हैं वो पंद्रह रुपये के हैं, तो क्या हो जाएगा, एक पेन जो हो जाएगा वो पाँच रुपये का हो जाएगा। तो जैसे जैसे हम इसको क्या कर रहे हैं, घटा रहे हैं, तो ये भी घट रहा है, तो नीचे की ओर इसका उत्तर हो जाएगा। अगला है प्रतिलोमानुपात में तीर की दिशा कैसी होती है। इसमें क्या होता है, जैसे कि कुछ लोग काम करने आते हैं, जैसे चार लोग किसी काम को बीस दिन में करते हैं, तो अगर हम लेबरों की संख्या बढ़ा दें, बहुत ज़्यादा लेबर ले आते हैं, जैसे सौ लेबर ले आए, तो क्या होगा, बहुत जल्दी वो काम हो जाएगा, ठीक है, बहुत जल्दी काम हो जाएगा। तो यहाँ जब हम संख्या बढ़ा रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ क्या हो रहा है, दिनों की संख्या घट जा रही है, यानी ये विपरीत दिशा में हो रहा है, ठीक है। एक का मान अगर हम बढ़ा रहे हैं तो दूसरे का मान घट रहा है, ठीक है। तो तीर की दिशा क्या होगी, सामने की ओर, दाएं की दाएं तरफ, बाईं तरफ, नीचे की ओर। तो ये चारों ऑप्शन गलत हैं, विपरीत दिशा में होगी, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा अपोजिट डायरेक्शन। अगला प्रश्न देखते हैं, अस्सी पैसे और चार रुपए का अनुपात क्या होगा बताना है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि कभी भी अनुपात निकालना हो तो दोनों जो राशि दी हुई होंगी उसकी यूनिट जो होगी वो सेम होगी। ये पैसे में है तो ये भी पैसे में ही होगा, ठीक है। तो हम चार रुपये को क्या करते हैं, पैसे में बदल के इसको अनुपात में रख लेते हैं। तो जब एक रुपये में सौ पैसे तो चार रुपये में चार सौ पैसे। अब हम इसको हल कर लेते हैं। तो इसको आप ऐसे भी हल कर सकते हैं कि अस्सी बटे में चार सौ लिख दिया और जीरो से जीरो कट गया और आठ पचे चालीस नीचे और आठ एक में आठ ऊपर, तो एक अनुपात पाँच आ गया। तो ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न संख्या तेरह देखते हैं, जिसमें 500 मीटर और 5 किलोमीटर का अनुपात होगा, ठीक है। तो इसको पॉज करके आप खुद से करिए क्योंकि सेम क्वेश्चन है, ठीक है। तो अब मैं बता देता हूँ। तो 500 मीटर, दूसरी तरफ क्या है, 5 किलोमीटर, तो हम इसको भी क्या कर लेंगे, मीटर में कर लेंगे, जैसा कि पिछले क्वेश्चन में बताया, और अनुपात का साइन लगा के इसको सॉल्व कर लेंगे। तो एक किलोमीटर में हज़ार मीटर, तो पाँच किलोमीटर में पाँच हज़ार मीटर, दो जीरो से दो जीरो कट गए, पाँच एक में पाँच और पाँच दहा पचास, तो एक अनुपात दस जो है ऑप्शन सी जो है वो आंसर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पैंतीस को तीन अनुपात चार में विभाजित करिए। अभी मैंने बताया कि जब भी अनुपात से हम अलग-अलग करते हैं तो इनके साथ एक्स लिख लेते हैं, ठीक है।
अब क्या करना है, पैंतीस को ही तीन अनुपात चार में विभाजित करना है, यानी एक तरीके से पैंतीस जो है इन्हीं लोगों में बांट दिया गया है, यानी अगर इन लोगों को मिला दिया जाए तो उसका मान जो है वो पैंतीस है, ठीक है। तो यानी थ्री एक्स और फोर एक्स क्या हो जाएगा, सेवन एक्स, सेवन एक्स का मान क्या दिया है पैंतीस, तो सात पाँचे पैंतीस, यानी एक्स का मान क्या दिया है पाँच, ठीक है। अब पूछ रहा है कि थ्री एक्स का मान, मतलब थ्री एक्स का मान बताना है, तो x का मान हम पाँच निकाल चुके हैं, तो x की जगह हम पाँच रखेंगे तो तीन पाँचे पंद्रह, फिर फोर एक्स का मान क्या हो जाएगा तो चार पाँचे बीस, तो ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं जिसमें आपको सत्ताईस की घात दो बटे तीन का मान ज्ञात करना है, ठीक है। तो सत्ताईस को हम और क्या लिख सकते हैं, सत्ताईस को हम लिख सकते हैं तीन की घात तीन, और इसके ऊपर ऑलरेडी घात लगा है दो बटे तीन, ठीक है। तो इसको हम सॉल्व कर लेते हैं तो देख पाएंगे तीन से तीन कट जाएगा, क्योंकि तीन जो है वो यहाँ न्यूमिनेटर में है, यहाँ डिनोमिनेटर में। तो अब एक तरीके से क्वेश्चन क्या बचा कि हमारे पास तीन की घात सिर्फ दो है और तीन को अब हम दो बार गुणा करेंगे, यानी तीन गुणे तीन, तो क्या आ जाएगा नौ। अगला प्रश्न देखते हैं, ये भी अभी बताया मैंने कि जब भी बेस सेम हो यानी आधार सेम हो तो इनकी घात यानी पावर जुड़ जाती है, तो चार की घात जुड़ जाएगी क्योंकि सभी क्या है मल्टीप्लाई में है, गुणा में है। तो क्या हो जाएगा, ये जीरो में एक जोड़ेंगे फिर एक में दो जोड़ेंगे तो चार की घात तीन हो जाएगा। अब हमें चार को तीन बार गुणा करना है, तो चार चौके सोलह और सोलह बत्तीस, सोलह अड़तालीस, सोलह चौके चौंसठ, यानी ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं जिसमें नौ की घात एक बटे दो और चार की घात एक बटे दो का मान ज्ञात करना है। तो नौ को हम क्या लिख सकते हैं, तीन की घात दो, और इस पे ऑलरेडी घात लगा है एक बटे दो, जैसा अभी हमने एक प्रश्न किया। चार को क्या लिख सकते हैं, दो की घात दो, और इस पे ऑलरेडी घात क्या लगा है एक बटे दो। अब इसको सॉल्व करेंगे तो दो से दो कट जाएगा, इधर भी दो से दो कट जाएगा, तो अब घात कुछ नहीं बचा, सिर्फ संख्याएं बची तीन गुणे दो, जिसको हम हल करेंगे तो आ जाएगा छः। अगला है एक सौ पच्चीस की घात लिखिए एक बटे तीन, ठीक है। इसको मूल रूप में व्यक्त करना है, यानी इसको अगर हम लिखना चाहें इसके मूल रूप में तो करनी के फॉर्म में हम कैसे लिखेंगे, तो जो भी वन अपॉन में होता है, वन के अपॉन में है, जैसे चार है तो उसको चार पहले लिख देते हैं और जो संख्या है वो लिख देते हैं। इसी प्रकार से वन अपॉन क्या है, थ्री है तो थ्री पहले लिख देंगे, फिर करनी लगाएंगे और जो संख्या है वो संख्या लिख देंगे। तो ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। दस की घात शून्य का मान बताना है, तो किसी भी संख्या का जब भी घात शून्य हो तो उसका मान एक होता है, ठीक है। कितनी भी बड़ी संख्या हो उसका अगर घात शून्य लगा है तो उसका मान जो होगा वो एक होगा।
चार की घात तीन बटे दो का मान ज्ञात करना है तो चार को क्या लिख सकते हैं, दो की घात दो, और इस पर ऑलरेडी घात क्या लगा है, तीन बटे दो, दो से दो कट गए, तो अब हमारा प्रश्न बचा दो की घात तीन, तो अब हम दो को तीन बार गुणा करेंगे तो दो दूनी के चार और चार दूनी आठ, यानी ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, जिसमें प्रश्न संख्या इक्कीस में कह रहा है कि पाँच हज़ार का पाँच परसेंट की दर से चार वर्ष का साधारण ब्याज होगा। ठीक है, साधारण ब्याज यानी एस आई पूछ रहा है, तो इसका फॉर्मूला लगा देंगे जो होता है एस आई बराबर P R T upon hundred. ठीक है, पी आर पी मतलब प्रिंसिपल यानी मूलधन जो है पाँच हज़ार, और आर यानी रेट, रेट यानी दर, दर क्या है पाँच, और, और टाइम क्या दिया है यानी समय दिया है चार, और बटे में क्या है सौ, तो दो शून्य से दो शून्य कट जाएंगे और यहाँ पाँच चौके बीस, बीस को जब हम पचास से गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा, दो शून्य है तो दो शून्य लगा देंगे और दो पचे दस। ठीक है, तो ऑप्शन ए जो है वो एक हज़ार उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बाईस, इसमें कह रहा है पाँच सौ का पाँच परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्ष का मिश्र धन होगा। ठीक है, यानी अमाउंट पूछ रहा है किससे, सी आई से। सी आई में क्या फॉर्मूला होता है, अमाउंट यानी ए बराबर P one plus R upon hundred की पावर एन। ठीक है, यानी मिश्र धन बराबर यानी जो भी हम इसको सॉल्व करेंगे जो आएगा वही हमारा आंसर आ जाएगा। और यहाँ पी यानी मूलधन क्या दिया है, तो पाँच सौ एक कांस्टेंट है तो एक की जगह एक, और आर की जगह क्या है, दर क्या दिया है पाँच बटे में सौ, और घात क्या दिया है दो वर्ष के लिए तो घात दो। अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो पाँच से सौ कट जाएगा बीस बार में। ठीक है, अब एक के नीचे हम एक मान लेंगे और फिर एलसीएम ले लेंगे, या फिर ऐसे कर सकते हैं बीस एकम में बीस और यहाँ पे तो कुछ बचा नहीं है तो बीस और एक इक्कीस, यानी क्या आ गया इक्कीस बटे में बीस, और इसकी घात क्या लगी है दो, यानी इसको हमें दो बार लिखना होगा, और बाहर भी क्या है पाँच सौ, तो क्या हो जाएगा पाँच सौ गुणे इक्कीस बटे बीस गुणे इक्कीस बटे बीस। अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगे। अब क्या बचा इक्कीस गुणे इक्कीस, इक्कीस गुणे इक्कीस क्या होता है चार सौ इकतालीस होता है, और नीचे क्या बचा दो दूनी चार, और यहाँ क्या बचा था पाँच, तो पाँच गुणे चार सौ इकतालीस बटे चार। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा पाँच सौ इक्यावन दशमलव दो पाँच, जो ऑप्शन बी में दिया हुआ है। अगला प्रश्न देखते हैं जो है प्रश्न संख्या तेईस। ठीक है, तो इसमें क्या कह रहा है, दो सौ रुपये का दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करिए। चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करना है यानी सी आई निकालना है, तो सी आई बराबर क्या होता है अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। ठीक है, अमाउंट यानी मिश्रधन माइनस मूलधन। ठीक है, तो पहले हमें मिश्रधन नहीं पता है तो उसका फॉर्मूला लगाएंगे जो अभी इससे ऊपर लगाया था, यानी ए बराबर पी One plus R upon hundred की पावर एन, ठीक है। अब आप इसको खुद से भी सॉल्व कर सकते हैं, जिससे थोड़ी प्रैक्टिस हो जाएगी। अब क्या दिया है, पी की जगह मूलधन हमारा 200 दिया है, वन प्लस आर की जगह क्या दिया है, 10 दिया है और बटे में 100 रखना ही होता है, और वर्ष क्या दिया है दो। अब वैसे ही करेंगे, दस से हम सौ को काटेंगे, दस दहा में सौ और दस एकम में दस, यहाँ कुछ बचा नहीं है तो दस एकम में दस प्लस एक ग्यारह, ग्यारह बटे दस, जिसको हमें लिखना है दो बार क्योंकि घात लगी है दो, बार क्या है दो सौ। अब नीचे क्या है दो जीरो, तो दो जीरो से ऊपर वाले दो जीरो कट जाएंगे। अब ग्यारह गुणे ग्यारह क्या हो जाता है एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस गुणे दो क्या हो जाएगा दो सौ बयालीस। ये यानी हमारा आ गया अमाउंट। तो दो सौ बयालीस में से हम जो प्रिंसिपल दिया है उसको घटा देंगे। प्रिंसिपल क्या दिया है यानी मूलधन क्या दिया है दो सौ, तो दो सौ बयालीस में से दो सौ घटाएंगे तो आ जाएगा बयालीस, जो हो जाएगा चक्रवृद्धि ब्याज यानी सी आई। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। बैंक सर्वाधिक ब्याज देता है, ठीक है, तो चालू खाते पर यानी करेंट अकाउंट नहीं, बचत खाते खाते यानी सेविंग पे नहीं, स्थायी जमा खाते यानी फिक्स्ड डिपॉजिट पे। तो हाँ, सबसे ज़्यादा जो ब्याज मिलता है वो इसी पे मिलता है, तो ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। बचत खाता खोला जा सकता है एक नाम से, ठीक है, पर्सनल अकाउंट या फिर ज्वाइंट या संयुक्त यानी ज्वाइंट अकाउंट, तो ये भी खोला जा सकता है, ये भी खोला जा सकता है। तो ऑप्शन सी जो है अ और ब दोनों द्वारा दोनों जैसे खोले जा सकते हैं, तो ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। तो हम 25 क्वेश्चन कर चुके हैं, ठीक है। अगर किसी भी प्रश्न में कोई दिक्कत हो तो कमेंट कीजिएगा, मैं जो नेक्स्ट वीडियो कराऊंगा उसमें फिर से आपको समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। इसके अलावा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो भी जल्द से जल्द ला सकूं, ठीक है। पूरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।